तो हलो फ्रेंड स्वागते आप सभी का एक नए वीडियो में आए जानते हैं कि 2000 रुपए का नोट जो बंद हुआ है वो आप कैसे वापस कर पाएंगे बैंक को और आपको कितना रुपए मिलेगा दरसल 2000 रुपए का नोट सरकार ने बंद कर दिया है और बियाई का बड़ा कि नोट के चलन को वापस लेने का फैसला किया है ऐसे में अगर आपके पास ये नोट है तो जानना बहुत जरूरी है आपको क्या करना होगा आए जान लेते हैं इसका पूरा अपडेट दरसल दोस्तों रिजर बैंक आफ इंडिया की तरब से जो फैसला हुआ है इसके समाने व्यक्ति 2,000 रुपय का नोट नहीं चला पाएगा बलकि कोई भी व्यक्ति 2,000 रुपय का नोट नहीं चला पाएगा सुक्रवार को ये बड़ा फैसला हो चुका है आर्बिया के फैसले का मतलब है कि 2,000 रुपय का नोट अब चलन में नहीं होगा हालक ये रुपया लीगर टेंडर बना रहेगा, RBI के फैसले के बाद दो सवाल एहम हो गया है, क्या आने वाले दिनों में ये नोट बंद हो जाएगा, तो बिल्कुल सही है, ये आने वाले समय में नोट बंद हो जाएगा, सवाल ये है कि 20 रुपए के नोट बंद हो जाएगे, तो आपको लिजे कि आपको पूरा वक्त मिल गया है, क्योंकि 30 सितंबर तक आप 2000 रुपए के नोट बदलवा पाएंगे, 23 माई से किसी भी बैंक में बदले जाएंगे, ये नोट और जमाबी किया जाएंगे, एक बार में 200,000 रुपए बदले जाएंगे, या बैंक में जमा किया ये नोट 8 साल बात चलन से बाहर होने जा रहा है तो जैसे ही आप बैंक में जाएंगे तो 20,000 रुपए आपको बदलने का मौका मिलेगा या जमा करने का मौका मिलेगा आप अपने अकाउंट में 20,000 रुपए चाहे तो जमा कर दे या 20,000 रुपए का जो 2,000 रुपए की 10 नोट है उसके बदले आप कैस ले ले ये नियम बनेगा और यही नियम बन चुका है आने वाले समय में 23 मई से आप जाकर नोट बदलवा पाएंगे एक अपडेट तो जो आपके साथ सेर किया गया है यानि आज से नोट बंद है कोई विवेक्ति आपसे 2,000 रुपए का नोट नहीं लेगा